नमस्कार, आप सभी का इस चैनल में स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत यदि पीआईओ लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा बनावटी या झूठा रिपोर्ट दिया जाता है तो इस पर आप आपत्ति सूचना आयोग में किस प्रकार लगाएँगे तथा सूचना भ्रमित हो, बनावटी हो, गुमराह करने वाला हो तो उस पर एक सूचना आयोग में एक आपत्ति लगाने के बाद सूचना आयोग इस पर किस प्रकार कार्रवाई करती है, इसके बारे में जानेंगे। जो पहली बार इस चैनल से जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को भी दबा लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करेंगे तथा एक लाइक कर देंगे तथा कमेंट अवश्य करेंगे, अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर देंगे। तो चलिए हम लोग जानेंगे कि किस बात में इस प्रकार की घटना हुई है। यदि आप लोगों के साथ भी सूचना देने में भ्रमित कर रहा हो, गुमराह कर रहा हो या झूठा रिपोर्ट, बनावटी रिपोर्ट दिया हो तो आप लोग भी सूचना आयोग में एक आपत्ति अवश्य लगाएँगे। मैंने एक बाद में आपत्ति लगाया था तो मुख्य सूचना आयुक्त का क्या आदेश हुआ है आप लोग भी देखें। देखिए, यह बात संख्या A double one nine four oblique two zero two one में है। प्रवीण कुमार शर्मा ये मेरा नाम है। बनाम प्रथम अपीलीय प्राधिकार पुलिस महानिदेशक कार्यालय सदर पटेल भवन पटना तेईस, लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक मधेपुरा। मैंने लोक सूचना पदाधिकारी पुलिस अधीक्षक को बनाया था, जिसमें इन्होंने जानबूझकर झूठा बिना जाँच किए, बिना ही कोई कार्रवाई किए ही झूठा जाँच रिपोर्ट बनाकर भेज दिया गया था, जिस पर मैंने सूचना आयोग में भी आपत्ति लगाई थी। इस पर अब देखिए क्या आदेश पारित हुआ है। इस बात की सुनवाई हाइब्रिड कोर्ट सिस्टम के माध्यम से की गई। अपीलार्थी उपस्थित हैं। प्रतिवादी की ओर से श्री सतीश कुमार अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी उपस्थित, पदाधिकारी उदाकिशुनगंज मधेपुरा उपस्थित हैं। पिछली तिथि दिनांक पच्चीस दो दो हज़ार बाईस को दिए गए आवेदन के क्रम में प्रतिवादी ने आपत्ति के संबंध में तथा उसके उपरांत अपना संशोधित प्रतिवेदन अपीलार्थी को प्रेषित किया है। अपीलार्थी अभी भी यह कहते हैं कि उन्हें जो जांच प्रतिवेदन दिया है वह सिर्फ टेबल रिपोर्ट है, परंतु यह प्रमाणित करना कठिन है। प्रतिवादी का यह कथन है कि अपीलार्थी दो ही बिंदुओं पर कार्रवाई चाहते हैं। प्रतिवादी थाना अध्यक्ष रतवारा ओपी के विरुद्ध कार्रवाई और भूमि पर दखल कब्जा, परंतु किसी भी कार्य को करने अथवा नहीं करने का आदेश सूचना के अधिकार के अंतर्गत नहीं दिया जा सकता। फिर भी प्रतिवादी अपीलार्थी के समस्याओं का नियमानुकूल समाधान हेतु आश्वासन देते हैं।
जिस किसी भी अधिकारी या कर्मी के कारण टंकक भूल या किसी अन्य कारण से गलत जांच प्रतिवेदन बना हो, उसके विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई किए जाने हेतु इसे पुलिस उप महानिरीक्षक सहरसा के संज्ञान में लाया जाए। सूचनाओं को प्रदान करने में हुए लगभग दो माह के विलंब के लिए जो भी दोषी हो उनके विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई किए जाने हेतु इसे भी पुलिस उप महानिरीक्षक सहरसा के संज्ञान में लाया जाए। इसके साथ अपीलवाद समाप्त किया जाता है। नरेंद्र कुमार सिन्हा राज्य मुख्य सूचना आयुक्त हैं अभी बिहार के। ये ज्ञापांक इतना से इतना से मुझे कल ही मिला था। प्रतिलिपि भी पुलिस उप महानिरीक्षक सहरसा, लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक मधेपुरा, लोक सूचना पदाधिकारी सह अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी उदाकिशनगंज मधेपुरा तथा मुझे भी यह प्रतिलिपि भेजी गई थी, जिस पर अब डीआईजी सहरसा के संज्ञान में ये बातें दी गई है और उचित कार्रवाई करने का, नियमानुसार कार्रवाई करने का आयोग का आदेश प्राप्त हुआ है। इसलिए आप लोगों को भी अगर इस प्रकार की कोई बात हो तो आयोग में भी आपत्ति अवश्य लगाएं। जय हिंद।